कभी भी आपका हलका फुलका गम मिर्च मसालों का कोई भी डिश खाने का दिल करें तो आप इसली बना सकते हैं चिकन पलॉव प्रेशर को करके अंदर और इसको बनाने में चाथा टाइम भी नहीं लगता है सिर्फ 20-25 मिन में आपका जो चिकन पलॉव बनके त्यार हो चेको और चिकन देखे कितना सौफ्ट और जूसी चिकन है और साथ में राइस देखे इतने खिले-खिले राइस वो भी प्रेशर को करें अंदर वो कैसे बनाते हैं आपको आज की रेस्ट में बताने बाला हो बस आपने वीडियो लाश्ट देखना है लाश्ट में ही आपको बता चलेगा कि राइस इतने खिले-खिले कैसे बनते हैं तो प्लॉब बनाने के लिए हमें सबसे पहले राइस चीह होंगे यहाँ पे मैंने 300 ग्राम बासमधी राइस लिए हैं राइस जितना पुराना होता है उतना ही बढ़िया बनता है तो सबसे पहले आपने क्या करना है राइस को दो लेना है कम से कम दो से तीन पानी से दोना है और दोना बहुत ही सॉफ्ट एंड से है जोर से मैश नहीं करना है क्योंकि बसमधी राइस होते है यह तूट जाते है अगर इनको मैश करके दोएंगे ये देखिए दो से तीन पानी से दो लिजिए इसके अपने राइस को कम से कम 30 मिन तक पानी में भिगोके रखते हैं भिगोके राइस को पनाएंगे राइस में लेंट च्छी आती है और यहाँ पर मैंने आदा केची बीद पोँच चिकन लिए आप बोनले चिकन का यूज़ भी कर सकते हैं और ये देखिए लेग पीस में अच्छे से कट भी लगवा दिये ताकि अच्छे से बगे नमक मिर्ची का टेस्ट अंदर तक चाहे आदर छोटा चमच जिसमें नमक एड़ करेंगे और एक छोटा चमच आपने इसमें जिंजर कली पेस्ट आइड करना है और अच्छे से आपने चिकन को मिक्स कर लेना है कम से कम 15-20 मिल तक इसी मेरिनेशन में चिकन को छोट दीचिए और थोड़े से यहाँ पर मैंने खड़े मसाले लिए लॉंग, चबित्री, हरी मेर्ची, दालचिनी का टुकड़ा और तेज पत्ता, छोटी लाची और बड़ी लाची इनका यूज करेंगे फ्लेवर के लिए और दो मैंने प्याज लिए थे जिनको मैंने एक तम फाइन स्लाइस काड़ लिए अब यहाँ पर मैंने एक प्रेशर कुक कर लिए है और उसमें दो बड़े चमच ओईल आइड करेंगे साथ में इसमें एक बड़ा चमच आपने देसी घी डालना है आप प्यूर गी में भी प्लॉव को बना सकते हैं जैसे आपका घीच होए थोड़ा मेल्ट हो जाए तो आपने इसके अंदर होल स्पाइसीज डाले है यह देखिए अभी मैंने इसमें सिर्फ होल स्पाइसीज डाले है जो गरींच ली ली थी बोनिया भी इसमें डी एड़ की है और साथ में इसमें स्लाइस की और प्याज भी आड़ कर देंगे आप चाहें तो प्याज को चॉप करके भी डाल सकते हैं अब अपने गेस की फ्लेम हाई करनी है प्याज को तब तब पकाना है जब तब प्याज का जो color है golden brown ना हो जाए light golden इë golden brown प्याज का color करना है तब ही प्लाभ में अच्छा color आएगा देखिए और जैसे प्याज आपका golden color में हो जाए gas की flame आपने एक्टम low कर देने हैं ने तो प्याज इस तैम में जल जाता है जल गय बूणना है यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मैंने सिर्फ 2 मिन्ट तक चिकन की भुनाई की है इसके उपर से इसको कवर करते हैं इसके ढ़कर दखायते है ताकि चिकन थोड़ा सौफ्ट हो शायए और कि देखे कम से दो मिन्ट तक आप इसको कबर करके पकाइए और इसके बाद देखिए आपको दिखर होगा यहाँ पे कलर जो है चिकन का यहाँ पे चेंड जो चुका है तो अभी टोटल चार से पांच मिन दो होगे चिकन को बुनाई करते होए चिकन को भूणने से क्या होता है चिकन के अंदर जो एक कच्छी समयल होती है पोख अतम हो जाती है और दूसरे चिकन के जो pieces तो तोटते नहीं है नहीं तो आप इसको drag boil करेंगे चिकन के pieces सौफ्टर करेंगे तोटना शूरो हो जाते है फिर हम इसमें हरी मिर्ची भी add कर देंगे और साथ में आपने इसके अनदर काली मिर्च का crush डाला है कुटी काली मिर्च डाल दीचिए ये तीखा करने के लिए आदा छोड़ा चमच नमका और add कर देते हैं और अच्छे से mix कर लेते हैं और इनको भी थोड़ी दिर भून लेते हैं अब मुझे काफी सारे कोमेंट्स आते हैं कि ब्रियानी और पलॉव में फ़रग क्या होता है ब्रियानी को बनाने के लिए काफी सारे स्पाइसिस का यूज क्याता है पलॉव बिल्कुल सिंपल होता है ज़्यादा स्पाइस इसके यूस नहीं की जाता है और ये देखिए चिकन को मैंने आपे 10 मिन तब भून लिया है अब हम इसके अंदर पानी एड़ करेंगे पानी कितने डालना है दिखाता हूँ इससे मैंने राइस लिये थे एक सूप बॉल से अब इसी से हम पानी डालेंगे तो ये देखिए एक सूप बॉल मैंने भर के पानी का एड़ कर दिया है और एक सूप बॉल और पानी का एड़ कर देते हैं बट जो दूसरा सूप बॉल है पूरा भर के निडालना है थोड़ा सा कम सूप बॉल डालना है आपने मतलब अगर एक कप आप राइस का लेते हैं तो पौने दो कप आपने पानी का एड़ करना है यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब हम कैस की फ्लेम हाई करेंगे और हाई फ्लेम में बॉयलन तक का बेड़ करेंगे जैसे बॉयल आचाएगा उसके बद हम इसमें राइस से एड़ करेंगे मैंने इसमें कोई भी हल्दी पॉर्डर कोई भी देगी मिच पॉर्डर का यूज नहीं किया फिर भी राइस में जो कलर ना बहुत ही बढ़ी आएगा तो चिकन को यहां पर उबलते हैं कम से कम 3-4 मिनिट हो चुके हैं अब हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल देते हैं फ्लेवर के लिए ताकि अच्छा धनिया का फ्लेवर भी आए पलाओ के अंदर और साथ में इसमें आपने राइस भी आड़ कर देने हैं तो जो राइस में बिगो के रखे थे पूरा पानी आपने निकाल देना है पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए इनके अंदर अगर इनके अंदर थोड़ा बहुत पानी एक्स्रा रह गया तो फिर आपका जो पलाओ है वो गिल्ला हो सकता है तो इस तरह से पानी निकालके आपने राइस भी डाल देना है प्रेशर करके अंदर और राइस डालने के बाद आपने एक बार अच्छे से चिकन के साथ राइस को मिक्स कर लेना है और high flame में boil अने तक बेट करेंगे और एक बार नमक और मिर्ची आपने टेस्ट कर लेनी है अगर आपको लगता है इसमें नमक मिर्ची कुछ कम है तो आप इसमें add कर सकते हैं बाद में नहीं add कर सकते हैं क्योंकि बलॉब बन रहा है तो देखे राइस उपलना शुरू है चुक है उपर से cover कर दीचिए और दो मिनिट तक medium flame में पकने दीचिए दो मिनिट के बाद आपने इसमें थोड़ असा न अगराब कर धनिये के डंठलों वो काईट के डाल सकते हैं इसमें तो ओके देखे फिर से उपर इसके ढखका रख देते हैं और फिर से इसको 2-3 मिनिट तक पकने देते हैं ऐसा करने से क्योंगा आपका जो चिकन है वो भी अच्छे से पक जाएगा और जो आपके राइस है ना वो भी खिले-खिले बनेगे तो यह देखे हैं आपके तोटली 5 मिनिट हो चुके हैं चिकन को और राइस को पकाते होए और राइस का जो पानी है बहुत ही कम हो चुका है इसके बद आपने उपर से कवर कर देना है और मीडियूम फ्लेम में आपने 2-10 सल लगवानी है यहां पे और जैसे प्रेशर उपकर में 2-10 सल ला जाए आपने गैस की फ्लेम बंद कर देनी है और गैस की फ्लेम बंद करने के बद स्टीम नहीं निकालनी है कितम से स्टीम के अंदर ही रहने देना है जब अपने आप स्टीम निकल जाए तो उसके बद आप ढकन खोल लिए और प्लॉग को चेक कीजिए तो आपको राइस कुछ ऐसे दिखेंगे वट एक और गलती करते हैं कि राइस को हम सीधा प्रेशर उपकर में ही रहने देते हैं जो नीचे वाले राइस होते हैं अब गीले हो जाते हैं तो उसके लिए भी तरीका बताता हूँ आपने राइस को किसी बड़े बरतन के अंदर पल्टी कर देना है और पल्टी करने के बद आपने राइस को थोड़ा सा ठंडा होने देना है और राइस को अपने पल्टे से हिलाना नहीं है प्रेश रूख करके अंदर राइस को आप पल्टे से पल्टी करेंगे तो उससे कहो राइस टूट चाएंगे देखिए मैंने ट्रे में राइस को पल्टी कर दिया है और थोड़ी सी जैसे राइस को हवा लगती है ना राइस अपने आप भी खेल जाते हैं तो यह देखिए ऐसे आपने इनको हलका सा भी खेल देना है और दो मिनिट के अब इनको गर्मा गर्मा सर्व गर सकते हैं और होल स्पैसिस आपको दिख रहे हैं इनको निकालना चाहें निकाल सकते हैं और दो मिनिट के वाद जैसे राइस थोड़े से ठंड़े हो जाते हैं तो राइस देखिए कैसे खिले-खिले हो जाते हैं आप इनको खा सकते हैं प्लेइन करड़ या राइते के साथ तो अगर वीडियो अच्छा लगोगा तो लाइक शेयर को मैं चुरूर कीचेगा.